बिटकॉइन जाएगा $30,000 पे। क्यों जाएगा $30,000 पे? क्योंकि मैंने बाई नहीं किया है और मैं वेट कर रहा हूँ एक टिप का, तो जाएगा ही जाएगा। तो ये स्टोरी है कुछ ऐसे लोगों की जो ये पूरा बुल रन मिस करने वाले हैं। एंड I hope आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप इन लोगों में से नहीं हो, because जो बिटकॉइन का चार्ट कहता है, जो फंडामेंटल कहते हैं, जो इंस्टीट्यूशनल बाइंग कहती है, वो ये बताती है कि यहाँ पे अगर आप डिप का वेट नहीं भी करोगे और किसी दिन टॉप भी खरीद लोगे और तो भी डिप आ जाएगा, तो भी आप आने वाले सालों में फ़ायदे में ही रहोगे। तो ख़राब एटीट्यूड के साथ मार्केट को ना देखें, वरना ये पूरा बुल रन आपका इस तरीके से मिस होता चला जाएगा। तो जब बात आती है बुल रन की, तो 2021 के बुल रन में काफ़ी सारे ऐसे कॉइन्स थे जिन्हें ना लोगों को रिटायर ही कर दिया क्रिप्टो से। और इस चीज़ को सुन के आप में से काफ़ी सारे लोग क्रिप्टो में आए होंगे 2021 में। अब हर कोई चाहता है ऐसा ही कॉइन को पकड़ना। तो आज की वीडियो होने वाली है कुछ ऐसे जेम्स पे जो कि gala जैसे, सोलाना जैसे, एक्सी इन्फिनिटी जैसे आपको ऐसे पंप देंगे जहां पे आपका पोर्टफोलियो बहुत ही मैसिव तरीके से ब्लास्ट हो जाएगा। और यहाँ पे जब हम बात करते हैं ऐसी चीज़ों की, तो ये तीनों ही कॉइन्स जब आए थे तो तीनों एक लो कैप कैटेगरी में आए थे। अब जो मार्केट की लो कैप कैटेगरी है थोड़ी सी चेंज हो चुकी है, क्योंकि अब जो बाइनेंस पे या फिर अच्छे एक्सचेंजेस पे जो कॉइन लॉन्च हो रहे हैं वो कॉइन यहाँ पे 10-20 मिलियन पे तो नहीं हो रहे हैं, पर 100-200 मिलियन पे हो रहे हैं। बट यहाँ पे मार्केट में बहुत ज़्यादा मैसिव पंप्स अगले कुछ महीनों में आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो ये वीडियो होने वाली है आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो वीडियो को चालू करने से पहले, अपने लिस्ट रिवील करने से पहले TOP 10 coins की, TOP 10 भी नहीं 10 से ज़्यादा ही हैं जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, जो मैं पर्सनली पोर्टफोलियो में होल्ड करता हूँ, और साथ ही साथ कुछ वार्निंग्स भी मैं आपको दूंगा। अगर आप पूरे एक अच्छे तरीके से काम करते हो ना, तो यहाँ पे आपको मार्केट में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। एंड थोड़ा बहुत रिस्क पोर्टफोलियो में लेना ही पड़ता है। और जब हम कभी ऐसे नए कॉइन्स की बात करते हैं तो रिस्क मान के चलिए 100% का, बट यहाँ पे गेन भी मान के चलिए 10,000% का, क्योंकि जितना आप रिस्क लेते हैं उतना ही रिवॉर्ड क्रिप्टो में बढ़ जाता है। सो वीडियो को चालू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करे बिना तो जाना मत दोस्त, because this is the best cryptocurrency YouTube channel. और आज की वीडियो का लाइक टारगेट रखा है हमने सिर्फ और सिर्फ 1000 लाइक्स का, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी है। एंड मुझे पता है कि आप वो लाइक ज़रूर करोगे, क्योंकि अगर आज आप 1000 लाइक्स करते हो तो कल एक ऐसे कॉइन पे वीडियो आने वाली है जो धमाका करने वाला है अगले बुल रन में, यानी कि जिसमें हम अभी हैं। कौन सा कॉइन है वो अभी बता देता हूँ। एंड ऑब्वियसली आप अगर सोचते हो कि कैसे best cryptocurrency YouTube channel है, तो पास्ट की वीडियोस आपको जाके देखनी चाहिए। अभी रिसेंटली एक वीडियो में मैंने बताया था कि क्या गलती लोग कर रहे हैं, बताया था अगेंस्ट नहीं जाना ट्रेंड के। $51,000 बिटकॉइन चल रहा था। मैंने बोला था कि यहाँ पे बियर्स को ट्रैप करा जाएगा पूरी पूरी बुल मार्केट में, और यही होता हमें दिख रहा है। आज जब हम वीडियो बना रहे हैं तो 57,000 56,000 के नियर बिटकॉइन चल रहा है। यहाँ पे साथ ही साथ मैंने कवर किया था आईबिट को, जो कि है ब्लैक रॉक का ETF। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे नेगेटिव थे जब मैंने ये वीडियो बनाई थी, तो $24 पे ये चल रहा था। और आज की डेट में आप अगर ये वीडियो देखोगे तो आपको पता लग जाएगा कि आज की डेट में $32 पे है। So this is a great gain. और ऐसी चीज़ें बहुत कम ही लोग कवर करते हैं, तो ऐसी चीज़ों में आप इंटरेस्टेड रहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो तो नीचे दिए गए लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, जो कि आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इस बुल मार्केट में। क्यों होने वाला है इंपॉर्टेंट? क्योंकि जब आप टेलीग्राम पर जाओगे, पिन मैसेजेस में आपको दिखेगी एक लिस्ट जहाँ पे अपकमिंग ऐसे जेम्स हैं जो कि काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से पंप हो सकते हैं। और यहाँ पे जो हमारी जेम लिस्ट में अभी तक जेम आए हैं सारे ही 2x से ऊपर पंप्ड हैं और सारे ही कॉइन्स मैंने यहाँ पे अपनी कम्युनिटी के साथ खरीदे थे। तो आने वाले टाइम में जो भी कॉइन्स आएंगे उनको मैं आपके साथ खरीदूँगा। और अगर आप यहाँ पे देखते हैं एक लिस्ट में कॉइन एथिर, जो कि AI plus cloud gaming का है, अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाइप हो रही है all over YouTube, all over Twitter इस कॉइन के बारे में। और इस कॉइन का नोड भी आ रहा है जहाँ पे आप एयर ड्रॉप के लिए भी एलिजिबल हो जाएंगे। तो इसकी पूरी कवरिंग वीडियो मैं कल बनाने वाला हूँ कि नोड का फ़ायदा है कि नहीं है, कितने पैसे लगेंगे, कहाँ से लेना है, कैसे लेना है और क्या आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। और जो नहीं ले सकता नोड उसको भी कॉइन खरीद के काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। पूरा project with fundamentals with details मैं आपको कल एक्सप्लेन करूँगा। अगर आज की वीडियो पे आते हैं 1000 लाइक, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और जहां लोग अब इस प्रोजेक्ट की हाइप कर रहे हैं, अगर आप टेलीग्राम में जाके सर्च करेंगे एथिर, तो इसकी रिसर्च 28 अगस्त 2023 को, यानी कि लगभग एक साल पहले ही मैं दे चुका था। एक साल पहले ही हमने बात कर ली थी, जैसे कि हमने बात करी थी मायरिया की, जैसे कि हमने बात करी थी मीम कॉइन की, वैसे ही एथिर पे भी हम बहुत ज़्यादा टाइम से बुलिश हैं। और अब यहाँ पे टाइम आ गया है एथिर को फुली कवर करने का, और आपके लिए ये वीडियो कल आने वाली है। तो वीडियो को लाइक करे बिना तो जाना मत। तो यहाँ पे काफ़ी सारे लोग बोलते हैं ना, आप ना फ्री कॉल नहीं देते हो, कि आप बताते नहीं हो मैं कहाँ ब्रेकआउट हो रहा है। सो मैंने यहाँ पे बताया था टाओ के लिए कि टाओ पे आप नज़र रख सकते हो, $591 का था। मैंने आपको बताया था कि ये चांस नहीं देता है, बट जब कंसोलिडेट कर रहा होता है तो चांस पूरा पूरा देता है। सो यहाँ पे ये कंसोलिडेशन थी और ये मिल गया है आपको यहाँ पे आज ब्रेकआउट। और जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो $629 पे टाओ चल रहा है। तो अगर आप ट्विटर पे फॉलो करोगे तो ऐसी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। फॉर एग्जांपल, इसके बारे में तो मैंने वीडियो भी नहीं बनाई, डीसाई के एक प्रोजेक्ट की पूरी रिसर्च मैंने यहाँ पे फॉरवर्ड करी थी और यहाँ पे आपको लेवल भी बताया था ब्रेकआउट का 74 सेंट्स। अगर आप आज जाके ओरिजिन ट्रेल यानी कि ट्रैक का, जो कि एक डीसाई कॉइन है, उसका प्राइस देखते हैं तो आज की डेट में ये चल रहा है $1.06। तो यानी कि अगर आप ट्विटर पे भी फॉलो करते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आपको फ़ायदा ही होने वाला है, नुकसान कोई नहीं होने वाला। और वीडियो बहुत छोटी थी, ये तो था इंट्रोडक्शन। अब चलते हैं हमारी लिस्ट की तरफ। अब मैं आपको एक बात बता दूँ, इन कॉइन्स को खरीदने से पहले सबसे पहला स्टेप क्या है? Let's talk about the steps. ठीक है, पहले स्टेप्स की बात करेंगे। सबसे पहले आपको करनी है रिसर्च। रिसर्च नहीं है, पता नहीं है कॉइन क्या है, तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आपको आने वाली है, क्योंकि आप कन्विक्शन से होल्ड नहीं कर पाओगे। तो जितने ज़्यादा स्टार लगाना हो उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है फंड मैनेजमेंट। ठीक है, फंड मैनेजमेंट तो वो भी एक ज़रूरी चीज़ है आपके लिए, क्योंकि अगर आप फंड मैनेज नहीं करके चलोगे, यानी कि एक कॉइन में सारा पैसा लगाओगे और अगर आपने वर्स्ट के सिनेरियो के लिए नहीं रखा पैसा, तो आपको बड़ी दिक्कत होने वाली है। और आखिरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कन्विक्शन। अगर आपको कन्विक्शन नहीं है क्रिप्टो में, अगर आपको कन्विक्शन नहीं है कि आपकी होल्डिंग पंप होगी, और आप उन लोगों में से हो जो बोलते हैं अरे ये तो स्कैम है और फिर भी पैसा लगा देते हो, तो आपके साथ तो स्कैम पक्का होगा। मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने बहुत टाइम से बोला है लोगों को कन्विक्शन रखो, और जो कन्विक्शन रखते गए उनको पैसा बनता चला गया। सो यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ मोर देन 10 कॉइन्स These all are low caps. मैं इन करंट बाइंग पे, करंट प्राइस पे इसको बाई नहीं कर रहा हूँ, तो पूरी रिसर्च कर लेना, ये मेरे बैग में है ऑलरेडी। डायलिसियम 158 मिलियन मार्केट कैप पे, कॉइन का नाम है AGI, gaming plus AI coin है। इसको हमने लगभग लगभग यहाँ से 13 गुना नीचे खरीदा था, यानी कि 13x अभी हो रखा है। 13x होने के बाद भी 158 मिलियन मार्केट कैप है। पाल AI में हम दो बार ब्रेकआउट कैच कर चुके हैं 2 2x के। 262 मिलियन डॉलर पे मार्केट कैप चल रही है। AI coin है, एनवीडिया से पार्टनरशिप है, काफ़ी सारे कम लोगों को पता है। 0x0 195 million market cap पे है, AI coin है। और यहाँ पे आप अपनी रिसर्च प्लीज़ ज़रूर करिएगा। अगर बात करें गेमिंग में, तो गेमिंग में जी स्विफ्ट जो कि 33 मिलियन डॉलर मार्केट कैप पे है, एक गेमिंग कॉइन है। मायरिया जो 197 मिलियन मार्केट कैप पे है, जो हमारी बाइंग से 10 to 15x हो गया था, अभी भी चल रहा है ऊपर ही, वो गेमिंग प्लस L2 coin है। बिग टाइम की बात करें तो बिग टाइम की मार्केट कैप चल रही है 204 मिलियन और ये एक गेमिंग कॉइन है। OTK की बात करें तो 24 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप है, ये भी एक गेमिंग कॉइन है। श्रापनेल जो कि 128 मिलियन पे बैठा हुआ है, ये भी एक गेमिंग कॉइन है। रूट जो कि 82 मिलियन पे बैठा है, ये एक गेमिंग और metaverse कॉइन है और one of my favourite projects है अभी के लिए। यहाँ पे बात करें RT की, यानी कि आर्टिफैक्ट्स की, सो यहाँ पे 9 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप पे है और एक काफ़ी अच्छा गेमिंग कॉइन है। मीम की बात करें तो मीम पे मैं काफ़ी बुलिश हूँ। This is a meme coin by Meme Land by 9gag and this is gonna perform very well in the bull run. So ये भी एक मेरी बड़ी होल्डिंग है, 278 मिलियन की मार्केट कैप है। यहाँ पे कंपीट को आप देख सकते हो, ये सिर्फ और सिर्फ अभी तक यूनिस्वैप पे आया, किसी एक्सचेंज पे है नहीं। 30 मिलियन की मार्केट कैप है, गेम इनकी एपिक स्टोर पे आ चुकी है और काफ़ी ज़बरदस्त गेमिंग प्रोजेक्ट मुझे ये लगता है। पिप की बात करें तो पिप को मैं भूला नहीं हूँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं पिप को भूल गए हो क्या, पिप को इतनी बार फ्री कर लिया कि बार बार अब वीडियो बनाने का मन नहीं करता। इनमें से काफ़ी सारे कॉइन्स मैं अपने फ्री कर चुका हूँ और अब मैं आपको एंड में बताऊँगा अपनी स्ट्रैटेजी। सो यहाँ पे 17 मिलियन की मार्केट कैप पे पेमेंट प्रोटोकॉल पे काम कर रहा है, invested by Coinbase and Binance Labs. तो जल्दी बड़े बड़े एक्सचेंजेस पे आता दिखेगा। फायर की बात करें तो बहुत ज़्यादा फड है फायर के अगेंस्ट पर, but I am still bullish on Fire because this is a RWA narrative coin. और यहाँ पे 10 मिलियन डॉलर की अभी मार्केट कैप है। DC की बात करें डोज चेन की, तो ये भी मेरे पोर्टफोलियो में रिसेंट बाइंग मेरी नहीं है, पास्ट में मैं प्रॉफिट जो होल्ड कर रहा हूँ उसकी बात बता रहा हूँ आपको। 44 मिलियन मार्केट कैप पे है, ये भी एक मीम कॉइन है। म्यूजिक में हमने रिसेंट एंट्रीज बनाई थी gala म्यूजिक में, 15 मिलियन मार्केट कैप पे है और न्यू म्यूजिक कैटेगरी को ये कैटर करता है, RWA भी बोल सकते हो आप इसको। ZKF जो मुझे एयर ड्रॉप मिला था इसको मैं होल्ड कर रहा हूँ, इसको मैंने कैश आउट नहीं किया एयर ड्रॉप को, because ये एक लेयर 2 ब्लॉकचेन है जो कि सिर्फ 84 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप पे है। ऑन्डो की बात करें और ऑल्ट लेयर की बात करें तो दोनों कॉइन भाग चुके हैं, 700-700 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप पे हैं, दोनों ही कॉइन हमारे प्राइस से 2x ऊपर चल रहे हैं। सो इस लिस्ट को यूज़ करो, एक एक कॉइन के बारे में स्टडी करो, देखो कि कहाँ ज़्यादा कम हाइप है, जहाँ पे कंसोलिडेशन मिले। मैंने कई बार समझाया कि कैसे रेंज ब्रेकआउट पकड़ते हैं, कैसे सब करते हैं। इन सब का चार्ट मैं एक वीडियो में नहीं बता सकता हूँ आपको, ठीक है, पर इनके चार्ट्स मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। अब मैंने आपको क्या बताया कि काफ़ी सारे कॉइन्स में मैंने जो है प्रॉफिट होल्ड कर रखा है, बट अब कल मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि स्ट्रैटेजी हो चुकी है चेंज। तो इन कॉइन्स को मैं बेचने नहीं वाला हूँ। जहाँ पे मैं पास्ट में प्रॉफिट बुक करके होल्ड कर चुका हूँ, that is very good. आगे मैं प्रॉफिट बुकिंग बंद कर रहा हूँ, पर आपको मुझे फॉलो नहीं करना है, आपको फॉलो करना है अपने पोर्टफोलियो को। बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं, पोर्टफोलियो के अकॉर्डिंग काम होता है। आप किसी और को देख के अपने, किसी और के गाल लाल देख के अपने चाटा मारोगे तो आपका गाल लाल नहीं, दर्द होगा। तो दर्द मत करो अपने गाल को, ठीक है। अपने पोर्टफोलियो, कई लोग आप में से नए होंगे, कई लोग आप में से अच्छे प्रॉफिट में होंगे, तो आपको पता होना चाहिए मैं हमेशा 20-30% अपने हाथ में रखता हूँ अपने पोर्टफोलियो का, तो कभी भी मुझे डर नहीं लगता। इसलिए मैं इस तरीके से इन कॉइन्स को होल्ड कर रहा हूँ। And these are all gems मेरे अकॉर्डिंग, और इसमें से, इस लिस्ट में से काफ़ी कॉइन्स आपको मल्टीपल एक्स करते दिखेंगे। तो अगर आपके पास होल्डिंग पावर है, अगर आप अपना फंड मैनेज कर लेते हो, रिसर्च अच्छी कर लेते हो और आपको है कन्विक्शन, तो यहाँ पे आप इन कॉइन्स को देख सकते हो। बट अगर आपका पूरा ही पोर्टफोलियो इन कॉइन्स में हो गया तो आप बहुत ज़्यादा रिस्क ले रहे हो। Bitcoin is very important, Ethereum is very important, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ऐसे कॉइन्स को रखना जो कि एक तरह से आपके इंश्योरेंस की तरह काम करे। जैसे कि बिटकॉइन की बात करें, अगर फॉर एग्जांपल आपने अपने पोर्टफोलियो का 40% शिट कॉइन्स में लगा दिया, और शिट कॉइन्स ही बोलेंगे इनको क्योंकि लो कैप मार्केट कैप है, शिट कॉइन नहीं है, फंडामेंटल सबके हमने देख रखे हैं। सो यहाँ पे आपने अगर 40% इनमें लगा रखा है और 60% बिटकॉइन में लगा रखा है, तो ये परफॉर्म करें ना करें एक भी कॉइन, ठीक है ना, जो हम 100% का रिस्क बोल रहे हैं, अगर वो यहाँ पे हो भी गया तो आपका बिटकॉइन आपके इंश्योरेंस की तरह काम करेगा और वो 60% जो आपने लगाया वो डबल हो जाएगा और आपके पोर्टफोलियो पे फिर भी आपको 20% बचेगा वर्स्ट केस सिनेरियो में। वर्स्ट केस सिनेरियो आएगा नहीं। So this is my list. काफ़ी टाइम से लोग वेट कर रहे थे इसलिए वीडियो बनाई है। और कल एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी वीडियो आने वाली है एथर पे, नोट की पूरी एक्सप्लेनेशन दूंगा, फ़ायदा क्या है, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए अकॉर्डिंग टू पोर्टफोलियो साइज, मैं लूँगा कि नहीं लूँगा, कैसे आपको मिल सकता है, कैसे वाइट लिस्ट कर सकते हो, कैसे उससे आप फ़ायदा उठा सकते हो, कितना एयर ड्रॉप आपको मिल सकता है, ये सारी ही डिटेल कल की वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्त। मिलेंगे दोबारा कल की वीडियो में, एक्साइटिंग वीडियो में। 1000 लाइक्स आते ही एथर की रिसर्च जो है आपको इस तरीके से दी जाएगी कि दोबारा आपको कोई वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी। तो मिलते हैं दोबारा, ध्यान रखिएगा दोस्तों।